Dosto, आज के इस Video Me हम जानेंगे कि new user YONO SBI App Me Registration किस तरह से कर सकते हैं, यानी न्यू यूज़र जो है YONO SBI में अपना यूज़र नेम व पासवर्ड क्रिएट किस, किस तरह से जो है कर सकते हैं। तो इसके लिए Video को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। वो Video में बताए हुए Procedure को फॉलो करते हुए आप भी जो है YONO SBI App का यूज़र नेम और पासवर्ड क्रिएट करें। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। YONO SBI App Me Registration करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको फ़ोन के जो आपका फ़ोन का गूगल प्ले स्टोर है उसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इसके सर्च बॉक्स में जाके आपको टाइप कर लेना है YONO SBI। यानी सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में जो है YONO SBI की जो ऐप है उस ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो ऐप को आपको जो है फ़ोन के गूगल प्ले स्टोर से ऐप को आपको ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। तो इस तरह से ऐप का इंटरफेस आ जाएगा। इसमें जो इंस्टॉल का ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर क्लिक करके सबसे पहले आप जो है अपने फ़ोन में YONO SBI App का जो है इंस्टॉल करें। इंस्टॉल करने के बाद ही हम जो है इसमें जो है कुछ एक बेसिक इन्फॉर्मेशन हमारे को इसमें फिलअप करनी है अपने अकाउंट से रिलेटेड, और हम इजीली जो है इसमें Registration कर सकेंगे। और Registration के दौरान ही हमारा जो है इसमें User ID और पासवर्ड भी क्रिएट हो जाएगा। चाहे आप उस पासवर्ड के द्वारा YONO SBI की ऐप को ओपन करो या फिर अपने SBI bank की नेट बैंकिंग को ओपन करो, दोनों का पासवर्ड सेम ही है। यानी आप जो है उसके द्वारा आपके जो नेट बैंकिंग है उसको भी ओपन कर सकते हो। तो जैसे ही आपके फ़ोन में YONO SBI की ऐप इंस्टॉल हो जाती है, आप इंस्टॉल को जो है कंप्लीट करने के बाद ऐप का इस, इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इसमें आपको सबसे पहले इसको अलाउ कर देना है और यहाँ पर दो ऑप्शन आ, आ जाएंगे। पहले में एग्जिटिंग SBI का कस्टमर और न्यू टू SBI। अगर आपका पहले से SBI में अकाउंट है तो एग्जिटिंग SBI customer का जो ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक कर देना है। और अगर आप इसके द्वारा आप जो है अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, तो अगर आपको अकाउंट ओपन करना है तो न्यू टू SBI का जो ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर क्लिक करके और आप जो है इसके द्वारा YONO SBI के द्वारा जो है ये भी कर सकते हो। तो मैंने एग्जिटिंग SBI का जो है ऑप्शन उसके ऊपर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन इस तरह का आ जाएगा। इसका कहने का मतलब है कि वही फ़ोन, वही सॉरी वही सिम आपके फ़ोन में होनी चाहिए जो आपके बैंक में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है। तो आपको एक जो है एसएमएस आएगा और एसएमएस चार्ज भी आपको लगेगा। तो इसके लिए आपके फ़ोन में जो है पैसे भी होने चाहिए एसएमएस चार्ज के लिए। नीचे जो है सिम वन, एक सिम है तो सिम वन या फिर दो सिम है तो सिम टू, तो जो भी सिम है वो सिम को आप सेलेक्ट कर ले और इसको नेक्स्ट कर ले। नेक्स्ट करने के बाद इस तरह का ऑप्शन आएगा, इसको आपको जो है अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद पेज लोडिंग होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा और आपका जो है वेरिफिकेशन होगा, जो आपने सिम दे रखी है उसका वेरिफिकेशन होगा। तो वेरिफिकेशन में आपको थोड़ा सा जो है टाइम लग सकता है, तो आपको थोड़ा सा इसमें वेट कर लेना है। और जैसे ही आप ये करोगे इस तरह का ऑप्शन आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। इसमें आपको लिखा हुआ please create your internet banking user ID and password here itself and start enjoying YONO. तो नीचे मतलब जो प्रोसीड का ऑप्शन दिया हुआ है, आपको प्रोसीड के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके और आगे का प्रोसेस करके और जो है आप User ID और पासवर्ड जो है अभी क्रिएट हम इसके द्वारा प्रोसीड पर क्लिक करके कर सकते हैं। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर कई ऑप्शन आ गए। इसमें दो ऑप्शन दिया हुआ है, registered for YONO SBI with माई एटीएम कार्ड और रजिस्टर्ड विथ अकाउंट डिटेल, तो एटीएम जो कार्ड के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। फिर इसके बाद में जो अकाउंट डिटेल का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर आपको अपनी अकाउंट डिटेल जो आपका अकाउंट नंबर है वो फिलअप कर देना है और नीचे जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आपको फिलअप कर देनी है। तो डे, डेट ऑफ बर्थ के लिए कैलेंडर सा ओपन हो जाएगा। इसमें से आपका जो डे, डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है और नीचे जो नेक्स्ट का ऑप्शन दिया हुआ है उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं नेक्स्ट के ऑप्शन पर ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही जो है ओटीपी वेरिफिकेशन होगा, यानी आपके पास जो अपने फ़ोन के ऊपर यानी आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी एंटर कर देना। ओटीपी एंटर करने के बाद जो सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है आपको इसको सबमिट कर देना है। तो सबमिट करूंगा तो इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। इसमें जो है रिव्यू यूजर डिटेल, तो यहाँ पर आपकी जो है C I F number, account number, ये सब चीज़ें शो कर देगा। अभी यहाँ पर तीन ऑप्शन दिया हुआ है नीचे, व्यू, लिमिटेड और फुल। व्यू का मतलब है कि आप व्यू के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो सिर्फ देख सकते हो अपने अकाउंट को, और लिमिटेड का मतलब है कि आप जो है इसमें लिमिटेड ही जो है ट्रांजैक्शन वगैरह कर सकते हो। तो आपको जो है फुल यानी फुल का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो आप जो है अपना जो बैंक का आपकी यूज़र आईडी और पासवर्ड बना गया उसके द्वारा आप जो है फुल्ली ट्रांजैक्शन कर सकते हो। तो आपको दोस्तों मैं यही कहूँगा कि आप जो नीचे सबसे लास्ट में जो फुल का ऑप्शन दिया हुआ है आपको फुल के ऑप्शन के ऊपर इसमें क्लिक कर देना है और नीचे जो नेक्स्ट का ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अभी हमारा इसमें आ गया एटीएम कार्ड डिटेल, तो आपके पास जो एटीएम का कार्ड है उसमें जो लास्ट के सिक्स डिजिट है वो सिक्स डिजिट आपको यहाँ पर जो है इंटर कर देना है और इंटर करने के बाद में जो नेक्स्ट का ऑप्शन दिया हुआ है नेक्स्ट आपको इसको कर देना है। तो जैसे ही आप करोगे फिर आपको जो है एटीएम कार्ड डिटेल में एटीएम पिन, जो आपने अपने एटीएम का जो पिन सेट कर रखा है वो पिन यहाँ पर इंटर कर देना है और पिन इंटर करने के बाद आपको जो सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है नीचे इसको आपको सबमिट कर देना है। तो जैसे ही आप ये करोगे अभी देख सकते हो आपका यूज़र नेम, इंटर पासवर्ड और री इंटर पासवर्ड। तो आप अपना यहाँ पर अपना मनपसंद जो है यूज़र नेम बनाए और जो है पासवर्ड क्रिएट करें। नीचे कुछ दिया हुआ है, इसकी टर्म्स एंड कंडीशन दिया हुआ है कि हमारे को यूज़र नेम में क्या-क्या सेट करना है और पासवर्ड में हमारे को क्या-क्या सेट करना है। तो आप जो नीचे दिया हुआ है इसको आपको रीड कर लें कि क्या-क्या वन टू थ्री हैज़, यानी आपको जो है capital letter one two three hash, special character और वन टू थ्री जो है सब कुछ यहाँ पर जो है सेट करना है, उसी के द्वारा आप जो है सेट कर पाओगे। तो आपको यूज़र नेम भी सेट कर लेना है, इंटर पासवर्ड और नीचे री इंटर पासवर्ड कर देना है और नीचे जो कंफर्म का ऑप्शन दिया हुआ है आपको कंफर्म कर देना है। तो मैंने अपना सेट कर लिया है और जो कंफर्म का ऑप्शन दिया हुआ है कंफर्म, अभी देख सकते हो दोस्तों मेरा सब कुछ जो है सक्सेसफुल का मैसेज भी आ गया है, यानी मेरा यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट हो गया है। इसके बाद में आप इसमें एम पिन, एम पिन अगर सेट करना चाहते हो तो सेट एम पिन का ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें जाके आप अपना एम पिन भी सेट कर सकते हो। दोस्तों अगर आप एम पिन सेट कर लोगे तो आपको बार-बार जो है अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जैसे मैंने सेट एम पिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया इसकी जो है कुछ टर्म्स एंड कंडीशन जो है इस तरह से टर्म्स एंड कंडीशन आ गई। इस पेज को आपको ऊपर की तरफ जो है स्क्रॉल कर लेना है और स्क्रॉल करने के बाद नीचे जो नेक्स्ट का ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको जो है ईजिली आप जो है अपना एम पिन जो है सेट कर सकोगे और उसी एम पिन के द्वारा आप जो YONO SBI की ऐप है उसको ईजिली जो है ओपन कर पाओगे। तो यहाँ पर आपको जो है अपना एम पिन जो है कोई भी मनपसंद आप जो है एम पिन यहाँ पर जो है सिक्स डिजिट का एम पिन है वो सेट कर सकते हो। तो मैंने एम पिन सेट कर लिया। नेक्स्ट के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करूँगा देखो मैसेज भी आ गया है और यानी एम पिन भी मेरा सेट हो गया है। अभी मैं इसको जैसे ही मैं एम पिन को ओके करूँगा, ओके करते ही मेरे को जो है YONO SBI की ऐप जो है आपके सामने इस तरह से खुल के शो हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से आप बड़ी ही आसानी से घर बैठे ही अपने मो-, मोबाइल के द्वारा जो है इसकी User Id और पासवर्ड जो है सेट कर सकते हो। यही User Id और पासवर्ड आपकी SBI की जो नेट बैंकिंग है, नेट बैंकिंग का यही User Id और पासवर्ड होगा। यानी दोस्तों चाहे YONO SBI की ऐप हो चाहे आपकी SBI net banking हो, दोनों का User Id और पासवर्ड सेम होता है। फिर भी दोस्तों आपको किसी प्रकार की कोई क्यूरी हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं जितनी हो सके आपकी पूरी हेल्प करूँगा। धन्यवाद।
Dosto वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.